प्यारे बच्चों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम पर्यावरण अध्ययन के कक्षा चार के पाठ बारह कल कल छल छल के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, आपने पाठ छः पानी के बदलते रूप में जल चक्र को समझा था। इस वीडियो में और इस पाठ के जरिए हम जल के विभिन्न स्रोत, जल की उपयोगिता और जल से होने वाली बीमारियों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम एक कविता से। और कविता का शीर्षक है पानी। मुँह धोऊँगा पानी से, मुन्ना कहता नानी से। प्यासे पानी पीते हैं, पानी से सब जीते हैं। जाने कब से पानी है, कितनी बड़ी कहानी है। कहीं ओस है बर्फ कहीं, पानी ही क्या भाप नहीं। सब रूपों में पानी है, कहती ऐसी नानी है। नदियाँ बहती कल कल कल, झरने गाते छल छल छल। तालाबों में लहराता जल, कुओं में आता निर्मल। वाव, कविता कैसी लगी बच्चों? मजा आया ना? चलिए तो कविता के जरिए हमने जल के कुछ उपयोग को देखा, जैसे कि जल का उपयोग हम मुंह धोने में करते हैं और फिर हम प्यास बुझाने में भी करते हैं। हमने यह भी जाना कि ओस, बर्फ, भाप पानी के ही रूप हैं। साथ ही जल के स्रोत जैसे नदी, झरने, तालाब, कुआं को हमने समझा। आइए अब हम पाठ को शुरू करते हैं। आप पृष्ठ संख्या इकहत्तर में कुछ चित्र देख सकते हैं। इन चित्रों को आप अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जल के विभिन्न स्रोत हैं, जैसे समुद्र है, बर्फीली पहाड़ियाँ, नदी, तालाब, झील, बादल और कुआँ। तो अभी हमने जल के कुछ स्रोत को देखा। अब आपके लिए कुछ प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि आपने पानी कहाँ कहाँ देखा है? तो बच्चों, आपने अभी तक कहाँ कहाँ पानी देखा है, उनके नाम को आपको यहाँ लिखना है। दूसरा प्रश्न है कि क्या आप कभी नदी, झरने या समुद्र के पास गए हो तो कब? हो सकता है आप छुट्टियाँ मनाने गए हो, कहीं पिकनिक मनाने गए हो, तो कहाँ देखा है, उस जगह का नाम देख बताना है आपको, ठीक है। तीसरा प्रश्न है कि पानी के विभिन्न स्रोत में सबसे ज़्यादा पानी कहाँ देखा है आपने? हम्म, आपने समुद्र में देखा होगा। समुद्र में सबसे ज़्यादा पानी मिलता है। समुद्र में पाया जाने वाला जल खारा होता है, नमकीन होता है, इसलिए इसका उपयोग पीने में या अन्य काम में नहीं लाया जा सकता।
आप देख सकते हैं कि हमारा देश तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। समुद्र के जल में अधिक मात्रा में नमक होता है। तो गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल, दीव, दमन, गोवा, ये समुद्री तट में समुद्री जल को सुखाकर नमक बनाया जाता है। समुद्र के पानी से नमक कैसे बनता है, इसे समझने के लिए आपको एक परियोजना कार्य दिया जा रहा है। पर ध्यान रहे, यह परियोजना अपने बड़ों की निगरानी में करना है। सबसे पहले आपको एक कप पानी लेना है और उसमें लगभग चार चम्मच नमक डालकर एक घोल तैयार कर लेना है। तो ये आपका नमक और पानी का घोल बन जाएगा, ठीक है। फिर क्या करना है कि किसी बर्तन में इस घोल को तब तक गर्म करें जब तक कि सारा पानी समाप्त ना हो जाए। आप देखेंगे कि पानी भाप बनकर उड़ जाता है और बर्तन में कुछ सफ़ेद पदार्थ बचा रह जाता है। तो क्या आप बता सकते हैं कि ये जो बचा हुआ सफ़ेद पदार्थ है वो क्या है? तो वह नमक है। तो इसी प्रक्रिया से नमक बनाया जाता है। ये अब जल के दूसरे स्रोत बर्फ एवं नदी को जानें। ऊंचे ऊंचे बर्फ वाले पहाड़ भी जल का एक स्रोत है। इन्हीं बर्फों के पिघलने से नदियों का निर्माण होता है। ये नदियाँ पहाड़ों से निकलते हुए जंगल झाड़ से होते हुए गांव, कस्बों, शहरों तक आती है। यहाँ मनुष्य के द्वारा थोड़ी प्रदूषित भी हो जाती है। अंत में यह समुद्र में जाकर मिल जाती है। बच्चों, आपने तालाब देखा है? क्या आपके घर के आसपास कोई तालाब है? मेरे गांव में मैंने तालाब देखा है। यह तालाब बरसात में पूरी तरह भर जाता है और इस तालाब के जल का उपयोग लोग अपने घर के कार्यों को करने में करते हैं और जानवर भी वहां आकर पानी पीते हैं। तो तालाब भी जल का एक स्रोत है। जमीन के अंदर का जल कुआं या हैंडपंप के द्वारा प्राप्त किया जाता है। इस जल को भूमिगत जल या पेयजल कहते हैं। इसका उपयोग पीने एवं खाना पकाने में किया जाता है। जल ही जीवन है, यह तो आपने जरूर सुना होगा। तो दैनिक जीवन में जल का प्रयोग हम सुबह से शाम तक देख सकते हैं। जल का उपयोग खाना बनाने में होता है, नहाने में, कपड़े धोने में, पीने में करते हैं। साथ ही आप पशु पक्षियों को भी देख सकते हैं कि जल उनके लिए भी उपयोगी है। वे भी अपनी प्यास बुझाने के लिए, अपने शरीर को साफ रखने के लिए जल का उपयोग करते हैं। पौधों को भी जीवित रहने के लिए जल की आवश्यकता होती है। जो अशुद्ध जल या गंदा जल पीने से अनेक तरह की बीमारियां होने की संभावना रहती है, जैसे हैजा, डायरिया, दस्त जैसी बीमारियां हो सकती है। यह जल जानवरों के लिए भी हानिकारक होता है।
इन हानिकारक बीमारियों से बचने के लिए जल को साफ करने के घरेलू तरीके हमें अपनाने चाहिए। जैसे कुआँ या नल द्वारा प्राप्त जल को साफ सूती कपड़े से छान लेना चाहिए। इससे थोड़ी बड़ी अशुद्धियाँ जैसे घास, पत्ते आदि छन जाते हैं। पुनः इस जल को उबाल कर साफ बर्तन में ढक कर रखना चाहिए। घर पर जल को क्लोरीन की टैबलेट या फिटकरी द्वारा भी साफ किया जा सकता है। बच्चों, जो भूमिगत जल है यानी जो पेयजल है जिसका उपयोग हम खाना बनाने में और पीने में करते हैं, उसकी मात्रा बहुत ही कम है। तो हमें जल संरक्षण पर ध्यान देना चाहिए। हर नागरिक में जल संरक्षण हेतु जागरूकता लानी चाहिए। शावर यानी जब हम नहाते हैं तो शावर की जगह पर या नल में डायरेक्टली नहाने से अच्छा है कि हम बाल्टी और मग का इस्तेमाल नहाने में करें। ब्रश करते समय नल बंद रखना चाहिए। बर्तन धुलते समय भी नल के जगह टब का इस्तेमाल करना चाहिए। सब्जी धुले हुए पानी या कपड़े धुले हुए पानी का पुनः प्रयोग पौधों की सिंचाई में हम कर सकते हैं। घर पर या सार्वजनिक स्थान के नल की टोटी यदि खराब रहती है तो उसकी मरम्मत कर लोगों में जागरूकता लाकर हम हजारों लीटर पानी संरक्षित कर सकते हैं। तो बच्चों, आज हमने सीखा कि जल के विभिन्न स्रोत क्या-क्या हैं, पेयजल को साफ रखने के घरेलू तरीके क्या हैं, अशुद्ध जल से होने वाली बीमारियों के बारे में जाना, जल के अनेक उपयोग और जल संरक्षण के उपाय को भी समझा। तो आशा करते हैं बच्चों, आप जल संरक्षण के उपाय को अपनाएंगे और जल को प्रदूषित होने से भी बचाएंगे। धन्यवाद।